नमस्कार भाई और बहनों, आपका AJS में एक और बार फिर से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, आज का टॉपिक है शनि महाराज जब तीसरे घर में होते हैं या जिसे कहेंगे Saturn in third house, उसके बारे में आज हम इन डिटेल विश्लेषण करेंगे। तो दोस्तों तैयार हो जाइए एक और एक इंटरेस्टिंग सेशन के लिए, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे शनि महाराज तीसरे भाव में। दोस्तों, जब शनि महाराज आपके तीसरे भाव में रहते हैं तो यहाँ से आ, अपनी तीन दृष्टियों से, जैसे पहली जो तीसरी दृष्टि है वो जाती है पंचम भाव पे, जो सीधी सप्तम दृष्टि है वो रहती है नौवें भाव या नाइन्थ हाउस पे, और जो अंतिम दृष्टि है जिसे हम टेंथ दृष्टि कहते हैं वो रहती है आपके बारहवें घर या ट्वेल्थ हाउस पे। ओवरऑल इन डिटेल में अगर कहा जाए तो ये Saturn के लिए बहुत ही अच्छी पोजीशन मानी जाती है। यहाँ पे शनि महाराज जो है काफी जो जातक है उसे क्रिएटिव बनाते हैं। अक्सर देखने में आता है कि उसकी आवाज भी भारी रहेगी, heavy voice रहेगी उसकी। जैसे अगर आप radio में कई लोगों को देखते हो, जो आरजेस को देखते हो, उनके Saturn काफी केसेस में तीसरे भाव में पाए जाते हैं। ये जो पर्सन है इसको लिखने का काफी शौक रहेगा, राइटिंग में इंटरेस्ट रहता है, बुक लिखने में, नॉवेल लिखने में, स्क्रिप्ट लिखने में। और इस पोजीशन या इस भाव में जैसे शनि महाराज बैठते हैं तो ऐसे देखने में आता है कि ये जो जातक है बिजनेस के लिए काफी ट्रैवल करते हैं। इन लोगों का पराक्रम काफी रहता है और ये ऐसे टाइप की पर्सनैलिटी नहीं रहते हैं कि जो जॉब के अंदर या सर्विस के अंदर बैठे। आगे ना पीछे इन लोगों का खुद का बिजनेस हो ही जाता है। ये लोग ऐसे नहीं है कि किसी के अंडर में काम करें, इनको अपना खुद का बॉस बनना पसंद रहता है। यहाँ से शनिदेव जो है अपनी सप्तम दृष्टि से नाइन्थ हाउस या नौवें स्थान को देखते हैं। जाहिर सी बात है, यहाँ पे देख के जो पिता के साथ जो रिलेशनशिप है उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है। छोटे भाई बहन अगर हैं उनके साथ में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम या समस्याएं उत्पन्न हो सकती है।
यहाँ पे Saturn बैठे हैं, जैसे शनि महाराज बैठे हैं, तो वो बंदा काफी हार्ड वर्किंग होगा, बट उसे जो सक्सेस है वो बत्तीस साल की उम्र के बाद में ही ज्यादा मिलेगी। तब तक वो कितनी जैसे मेहनत करे तब तक उसको इतना फल नहीं मिलेगा जितना बत्तीस की एज के बाद में मिलेगा। ऐसे लोगों की जो इनके पास पड़ोसी है, जो नेबर्स है, जो कलीग्स हो गए, उन लोगों से अपनी जो फर्स्ट हाफ ऑफ जो लाइफ जो है, जैसे तीस का बोल लीजिए या पैंतीस का बोल लीजिए, उतनी नहीं जम पाती। ऐसे जातक को टीम वर्क ज़्यादा पसंद नहीं आता है। तो अगर आप देखोगे कि आपकी कंपनी में भी कोई है, अगर इंडिविजुअल कंट्रीब्यूटर है, तो वो बंदा ज़्यादा उसी इसमें शाइन करेगा, वो मैनेजर नहीं बन सकता। या अगर क्रिकेट में है तो ये बंदा कैप्टन नहीं बन सकता। इसलिए ऐसे जातकों के लिए रिकमेंडेड है कि वो अपने आप के लिए काम करें। संक्षेप में कहा जाए तो खुद का कोई बिजनेस करें या अपनी चीज़ों में काम करते जाएं, जैसे कोई चीज़ इन्वेंट करनी है या कुछ बनाना है, वेबसाइट बनानी है, उसके थ्रू उनको ज़्यादा यश या सक्सेस मिले। अगर यहाँ पे जो शनि महाराज है अगर अच्छे राशि में बैठे हुए हैं तो जातक को एजुकेशन में इतना संघर्ष नहीं रहेगा। बट अगर अच्छे में नहीं है तो यूजुअली देखने में आता है कि आपकी बैचलर्स डिग्री के लिए या ग्रेजुएट के लिए कहीं ना कहीं थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। पिता का ऐसे जातकों के केस में ज़्यादा इतना इन्वॉल्वमेंट नहीं रहता है। ज़्यादातर टाइम या तो ऐसे देखने में आएगा कि इनके जो पिता है वो ट्रैवल करते रहते हैं और बहुत कम पिता से जो है इनका संबंध रहता है। जैसे पिता से जो बॉन्डिंग है इतनी नहीं हो पाती है थ्रू आउट the life, कोई भी रीज़न की वजह से हो सकता है, या तो आपके पिता की जॉब कोई दूसरी जगह है या और भी कई रीज़नों से आपको पिता का प्यार नहीं मिल पाता है। यहाँ से शनि महाराज बारहवें घर को भी देखते हैं।
तो जैसे आपकी लॉन्ग जर्नी है या ट्रैवल होना है, या अगर आपका इमेजिनेशन है, कोई स्पिरिचुअल दान काम होने हैं, उनको कुछ समय के लिए डिले करके रखते हैं शनि महाराज। जैसे इमीडिएटली आपको लगेगा कि ओ मेरा ये दोस्त तो विदेश चला गया, ये आगे बढ़ गया है, मेरे साथ नहीं हो रहा है, तो धैर्य रखिए, हिम्मत रखिए, होगा, आपके साथ भी होगा, थोड़ी सी सबूरी रखिए। और इवेंचुअली जैसे तीस बत्तीस के बाद में ऐसे वो टाइम लिमिट पार होता है, तब आपको ज़्यादा यश और सफलताएं मिलेगी। यहाँ से ऐसे जातकों का स्पिरिचुअलिटी, धर्म कर्म में भी काफ़ी involvement later half of the life में बढ़ जाता है। तो दोस्तों ओवरऑल अगर कहा जाए तो Saturn की यहाँ पे पोजीशन बहुत अच्छी रहती है। जैसे एक एज तक हाँ नो डाउट की थोड़े से अप्स एंड डाउन्स रहते हैं, बट इवेंचुअली काफ़ी अच्छी पोजीशन कही गई है Saturn. तो दोस्तों ये था हमारा एनालिसिस जब शनिदेव तीसरे भाव में होते हैं। आपको ये प्रोग्राम कैसे लगा प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए, आपके कुछ फीडबैक है तो फीडबैक दीजिए और लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी के साथ धन्यवाद और फिर मिलेंगे हमारे अगले वीडियो के साथ।